अम्भिकापुर की मनिपुर पुलिस को 24 अप्रेल के दिन हुए महिला से चैन स्केचिंग मामले में बड़ी सफलता हासिल हुई है पुलिस ने चैन स्केचिंग मामले में दो आरूपियों को गृफतार किया है वही आरूपियों के पास सिक्का बाइक और एक कार को भी जब्त किया गया है दरसल भटी रोड निवासी पती पत्मी स्कूटी में पर सवार होकर ग्राम लक्षमी पूर जा रहे थे तबी बाइक सवार अज्यात बदमार्शों ने महिला के गले से सोने के चैन को छीन कर फरार हो गए थे पत्मी के साथ में अपने रिस्तिदार की उड़ जा रहे थे तब ही इस्पताल के पास में इतलाल रंगी मोटर साइकल से दो अज्यात पर किया है और अध्यात प्रक्तिया करके उनकी जो पत्नी थी जो सोने का चैन पहनी थी उसको जपट मार करके लेगे गए तब प्रशाथ पुलिस ने अपरादरज किया और लगातार मेहनत करते हुए से सीटीवी को सर्च किया और सर्च करने के माथ़न से पुलिस ने दो आरोपी एक मंजेनट और राजेस जादों को गिरफतार किया है प्रक्रण में जो मोटर साइकल जिससे घटना की गई थी उसको जब तक किया गया है साथी साथ जो पंदरा ग्राम जो सुने की चैन थी उसको भी बरामत किया लोग सबचनाव के तीसरे चरण के लिए भाचपर कॉंग्रेस ने पूरी ताकत जोग दी है कॉंग्रेस पत्याशी देविंद्र यादव के पक्ष में गांधी चोग से लेकर देव की नंदन चोग तक रोडशो का आयूजन किया गया जबड़ी संख्या में कॉंग्रेसी कारिकरत और जुनिता ने भाग लिया जोरान प्रदेश प्रभारी सचीन पाइलेट भी मौझूद रहे सचीन पाइलेट ने कहां कि प्रदेश में कॉंग्रेस के पक्ष में महौल बनता हुआ दिखाए दे रहा है युवा चुहरे के रूप में देविंद्र यादव जनिता का स्तंबर्थन पानी में सफल नजर आ रहे है निश्चित ही यह चुनाव कॉंग्रेस के पक्ष में जाएगा मुझे लगता है कि आजपा जान पूच के मुट्व को डाइवर्ट करना चाहती है तरजबाती मुटे दारने को ते लेकिन खाद, बीच, ते, नौजवान, रोजगार, बेरोजगारी, इवेश, सड़क, सुविदाए, चिकित्सा, शिक्षा बाच्वा प्रदेश प्रिभारी, निति नभी ने सवाल करते हुए पूचा है कि प्रियंका गांधी महिला उत्पीडन के मामली में क्यों मौन रहती है जब उनके पार्टी के भीतर में ही इस तरह की घटनाय लगातार बढ़ रही है उन्होंने कहा कि कॉंग्रिस की नैशनल मीडिया कॉडिनेटर रादिका केडा राइपूर कॉंग्रिस मुख्याले में अपमान पर फूट फूट कर रो रही है सोचल मीडिया में वीडियो वाइरल होने के बाद कॉंग्रिस की महिला विरोधी चरित्र पर लोग सवाल उठा रहे हैं लेकिन हमेशा की तरह कॉंग्रिस की राष्ट्रे महासरची प्रियंका गांदी ने चुप्पी साथ रखी है बुपेश के कुश्चासर के दुरान महिलाओं के साथ अत्याचार पर भी प्रियंका गांदी मौन रही थी अब अपनी ही पार्टी में महिला के साथ बत सलूकी पर उनकी चुप्पी बता रहे कि महिलाओं का सोशन और अपमान कॉंग्रिस की परंपरा है कि यहां कॉंग्रेस के राष्ट्री अधिवेशन हुए थे और प्रियंका आई थी उस समय भी महिलाओं के उत्पिरन का मामला आया उन्हीं के अंग्रक्षक के द्वारा आया और काई के काफी चीज़े आप लोग के द्यान जब उनके हैं रेड कार्पेट स्वागत किया ज आज उनके पार्टी में फिर से एक मामला आया है और उनके राष्ट्रे प्रवक्ता के साथ महिला उत्पिरन का विशे और महिलाओं का अपमानित करने का विशे आ रहा है तो कहीं न कहीं दिख रहा है कि जो बेट्री बनने का प्रयास करती हैं जो महिला होने का दम भरती है वो अपने पार्टी की महिलाओं को सुरक्षित नहीं रख रकती तो 36 गर की माँ बेटी और देश की माँ बेटी वो क्या सुरकती है। दीप प्रजुलित करने के पश्चात योग प्रेमा नी किया। उसके बाद सरस्वती शीशुमंदिर के प्रचारे ने अनुशासन के बारे में जानकारी दी। रोड क्रोस करने से में क्या रखना ध्यान रखना चाहिए। लाल पीली हरीबती का क्या प्योग है। और अपने घर में अगर हमारे माता पीता गाड़े चलाते हैं तो हलमेट पान के ज़रूर निकले क्या है। और सर्फ डिफेंस दिखाया उनको कि अपनी सोक्षा कुछ कैसे कर सकती जो को समान कैरी करें चलते हैं। अलाग-अला टॉपिक्स पे बच्चों के सेव डिफेंस के बारे में बच्चों को गुड़ टच बारे में। हमारे संस्कारों के बारे में। हमारे पुराने जो खेल जो गुम हो गया है जो लुप्त हो गया है। बच्छे आज कल मोबाईल पे ही सारे गेम्स खेलते हैं तो हम पुराने गेम्स को फिर से उनके जीवन में लाने की कोशिश कर रहे हैं और खाने में भी उनको रिफ्रेश्मेंट्स मतलब जैसे गुड़ चना हो गया मुंफली से कुछ युथ हो गया इस टाइप की चीजें उ जैसे समय पे कल बोला गया आज अनुशासन पे हैं फिर लक्ष पे कल बताएंगे और मोबाईल पे बाते होंगे कि हमको मोबाईल में जितना जरूरी है उतना ही देखना है जितना काम हमको चाहिए उतना ही करना है बिलाए में बेशन कर्मी से रहा दिलाने के लिए अलग-अलग संगटनों ने शर्बत पिलाने का आयूजन किया साथी शत्प्रतिशत मतदान करने की भी अपिल किया आयूजन उरान नई देशा रास्टेम बहिला जौगरती और अन्न संगटन की ओर से जनहित में किया गया इस वरान रहागिरों ने शर्बत और जलजीरक असेवन किया एंपी के सभी शहरों में है तो उन्होंने आज के दिन सभी क्लबों को अग्रह किये हैं अनुरूत किये कि आज पेजल आप जो भी ठंडा आप मतलब आज गर्मियों को देखते हैं तो इसी के उपलक्ष में आज हम लोग लिनिश क्लब दूर्ग तेज़श्वनी पेजल का शर्बत का लिएस्ता किये गर्मी को देखते हैं हम लोग ने यहां शर्बत और जलजीरा वित्रन का कायरकम रखा है साथी साथ हम लोग शर्बत बाढ़ते वे जो आमनागरिक है उनसे हम लोग अपील कर रहे हैं कि वो अपने काम को छोड़े और उस दिन वोट के लिए अपील कर रहे हैं कि वो समय निकाल कर वोट देने जरूर दुर्ग में चुनावी सरगर्मिया औरुजंतिन पढ़ाव में कोई भी पाथी मतस दातां को अपने अपने डंग शीरिजने में कोई भी खसर नहीं चुड़ रहे हैं इसी कड़े में दुर्ग लोग सभा में भी भाचपाप ने प्रत्याशी को जीत सुनक्षित करने के लिए एक महिला मतदाताओं पर जोर भी दिया जा रहा है अब हमारे तेरा मंदलों में हमारे दुर्ग जिला के तेरा मंदलों की क्या बात करूं है पूरे हमारे दुर्ग लोग सभा में पैपिस मंदलों में हमारे बहतारी बंदन सम्मान लभारी लभार्ती जितनी भी भेने हैं उनका संबान किया जा रहा है उसके लिए हम लोगों ने संबेनन रखा है जोकि हमारे बहनों का कहना है कि जब से मोधी जी आए हैं उन्होंने हमें आत्मे दिर्ज़र बनाने के लिए लिए लिगवात प्रयास किया है और इसी फ्लक्ष में उनको एक-एक हजार रुपे जो आ सितापूर में उन्होंने जनसभा को संबोधित कर दोए कॉंग्रेस को निशाने पढ़ लिया उन्होंने कहा कि 36 गड़ में विकास कारे पूरी तरह से रुके हुए थे जो अब तेजी से पूरे हो रहे हैं उन्होंने भाचपा प्रतियाशी चिंतामणी महराज को जिता कर सितापूर में विकास कारे पूरी तरह से रुके हुए थे लेकिन इस बार यहां से भाचपा उमिद्वार को जिताएं जिससे उतनी ही तेजी के साथ यहां विकास कारे पूरे हो सके और आम लोग विकास की मुख्यधारा में शामिल हो सके आज यहां सितापूर में सितापूर विधान सभा छेतर का चुनावी यह सभा था जिसमें धूब के बाद भी भारी संख्या में मद्दाता भाई भहनी हमारे देवदुलव कार करता यहां पर पधारे और सब में बहुत उस्ता है और यहां के मद्दाताओं ने 75 साल में पहली बार भारती जन्ता पार्टी को जिताया है एक करमट स्रीरामकुमार टोपो को विधायक बनाये हैं और तीन मेहने में ही चतिरगर की सरकार ने बहुत सारा विकास का काम यहां पर सुकृत किया है पिछले 75 साल में जो यहां का अभिकास रुका हुआ है आने वाले समय में उसको निश्चितरूप से दुरूद गती से हम लोग पूरा करेंगे और आज जो उसा है यहां कारकरताओं में निश्चितरूप से जो बढ़ात यहां पर मिला था विधान सभाचुनाओं में 17,000 का हमको लगता है कि लोग सभाचुनाओं में यह बढ़ात दुगुना हो जाएगा भायरते जुन्तापाची के वन मंतरी केदार कश्च अपने कॉंग्रेस की रास्टर प्रवक्त रादिका खेडा की साथ काउग्रेस प्रदेश का रहले में हुए दुर्वेवार मामले में रादिका खेडा के ताजा ट्वेट को लेकर पूर्व मुक्या मंतरी वुपेश्च बगेल पर तंज कसा है केदार ने सवाल किया है कि आकिर प्रदेश से लेकर रास्टर नेता तक हर बार बगेल पर ही क्यों ठीकरा फोड रहे है क्या कॉंग्रेस नेता प्रियंका वार्डरेस मामले में कारवाई करेंगी रादिका खेडा को कॉंग्रेसियों से बचनी की सला देते हुए उन्होंने कहा कि 36 गड़ में भाजपा की सरकार के रहते उनको कुछ नहीं होगा यह मोदी की गारेंटी है और मुक्य मंतरी विष्णुदेश साय के सुष्छावसन की गारेंटी है भार्ची जल्ता पापार्टी की सरकार छतिगड़ में है जो महिलाओ के लिए कानून को पूरी तरीके सी इस्थापित करती है रादिखा खेरा चत्रीगड के किसी भी थाने में जाया और वहाँ जाकर कर रिपोर्ट दिखवाए भार्ची जिन्ता पार्टी की सरकार उनकों साथ में नयाय करेगे वहीं आज प्रियंका वाडरा का चत्रीगड में दोरा है मनेंजगर में नारी हूँ लड़ सकती हूँ नारा देने वाली रादिखा खेरा के बचाव के लिए उनके सम्मान के लिए वो भी चत्रीगड के किसी भी थाने में जाकर के चाहे तो आज वो मनेंजगर के दोर में है वहाँ पर जाकर के रिपोर्डर क्राए भारती जनता पार्टी रादिखा खेरा को नाज दिलाएगी 36 गड के बलरामपुर में पुलिस ने बड़ी कारवाई करते हुए 14 जुआरियों को ग्रफतार किया है बलांगीर थाना पुलिस ने कारवाई करते हुए मौके से 14 मोबाईल, 3 मोटर साइकल और 71,500 रुपए नगद भी बरामद किये हैं पुलिस के अनुसार वाजराफ नगर और मद्धप्रदेश के साथ अतरप्रदेश की सीमा शेतर में पहले भी कई बार जुआ केले की शिकायत मिल रही थी इसके बाद बुद्वार को कारवाई करते हुए 14 आरोपियों को ग्रफतार कर जेल भीज दिया है कॉंग्रेस की रास्टर प्रवक्तर रादिका खेडा से पाठी का रहले में दुर्वेवार मामले में सियासत गर्मा गई है इसे लेकर भाच्मानेता लगातार बयान दे रहे हैं इस मामले में पूर्व मुक्या मंत्री वुपेश बगेलनी प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी पर बड़ा हमला बोला है उन्होंने कहा कि बलातकारी के पक्ष में प्रदान मंत्री प्रचार करने गए थे उसके बारे में भाच्पाई पहले बोले उन्होंने कहा कि करनाटक में बलतकारी जो सांसद है उसके बारे में भाचपाई पहले बोले बारे जन्दापाटी क्या कह रही है यह पहले बता है जो मीडिया से देखते हैं उन्होंने का हम इसकी ज्याज कराएंगे बासमात होगी ज्याज होगी जो गरपा है जो उचला कराएंगे और में चत्रिसगर की हाई प्रोफाइल सीट सरगुजा में भाचपार कॉंग्रेस के नेताओं ने पूरा दमखम लगा दिया है इंदिरो भाचपा की प्रदेश अद्यक्ष किरण सिंग देव सरगुजा के दौरे पर है किरण सिंग देव न सिर्फ कोर कमीटी की बैठक कर रहे हैं बलकि युवा मोचा को भी रिचार्ज कर रहे है वैंबिकापूर के गंधि स्टेजियम के पास आयुजित युवा मोचा के नमो युवा चुपाल कारिक्रम में चामिल हुए बाचपा प्रदेश अद्यक्ष ने कहा कि युवा और फर्स्ट टाइमर वोटर पर फोकस किया जा रहा है मोधी सरकार के 10 साल के उपलब्दियों को युवा तक पहुंचा रहे हैं जिसका लाव लोग सबचनाव में रंग लाएगा जिलाद देग्जी ने और युवा मूर्चा के और मंडल अद्यक्षों ने उनका सम्मलित प्रैस बहुत ही सरानी है बहुत प्रशंसनी है इस लोग सबचनाव के दिश्टिकों से भी सारे नीचे तक युवा चोपाल का कारिक्रम चल रहा है